नमस्कार मित्रों 91.2 एफएम पर आप सुन रहे हैं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय का कम्युनिटी रेडियो हेलो हल्द्वानी। आज हमारे स्टूडियो में समाज कार्य के मशहूर प्रोफेसर ए एन सिंह मौजूद हैं। संक्षिप्त में उनका एक परिचय देना चाहूँगी। आप कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी में professor chairman department of social work में रहे। महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में professor head dean in social work और वाइस चांसलर इंचार्ज में भी रहे। वर्तमान समय में बीएचयू में विजिटिंग प्रोफेसर हैं department of social work and sociology में। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
थैंक यू
आपके द्वारा कई किताबें लिखी गई हैं, जिनमें से एक किताब जो डिसलेक्सिया या डिसेबिलिटी से रिलेटेड है और इस किताब को यूजीसी द्वारा सम्मानित किया जाता है। जैसा आप जानते हैं कि हर वर्ष तीन दिसंबर को डिसेबिलिटी डे सेलिब्रेट किया जाता है विश्व भर में और हर वर्ष उस डिसेबिलिटी डे पे एक कोई थीम रखी जाती है। वर्तमान समय की थीम जो है amplifying the leadership of person with disability for an inclusive and sustainable future. मैं सर चाहूँगी कि आप इस थीम के ऊपर अपने विचार व्यक्त करें और हम लोग को अपने विचारों से लाभान्वित करें।
धन्यवाद पूजा शर्मा जी, हमें यहाँ रेडियो स्टेशन पर अपनी बात रखने के लिए। और मैं सबसे पहले उत्तराखंड विश्वविद्यालय और इस रेडियो स्टेशन और आपका भी अभिनंदन करता हूँ कि आज डिसेबिलिटी जैसे महत्व विषय पर इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। और मैं मानता हूँ कि डिसेबिलिटी या डिसेबल्ड सेक्शन हमारे समाज का एक महत्वपूर्ण सेक्शन है और जिसको कि हम काफ़ी समय से विशेषकर जो पिछड़ी समाज है वहाँ उसे नज़रअंदाज करते हैं उनके हितों का, उनके विकास का और उनके जो स्ट्रेंथ हैं, उनकी जो क्षमता है, उनकी योग्यता है और उनकी जो स्किल्स है और उनके जो भावी रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं और विकास के जो आयाम है उसको नज़रअंदाज करते आए हैं। लेकिन हमें खुशी है कि विश्वविद्यालय के विभिन्न पाठ्यक्रमों में डिसेबिलिटी को विशेषकर एजुकेशन डिपार्टमेंट में स्पेशल एजुकेशन विभाग के द्वारा स्पेशल बीएड में डिसेबिलिटी और डिसेबिलिटी से रिलेटेड विषयों पर गहन अध्ययन किया जाता है। अध्यापकों को प्रशिक्षण दिया जाता है, प्रशिक्षित किया जाता है, जिससे वह अध्यापन के समय अलग-अलग कक्षाओं में डिसेबल व्यक्तियों के अधिकारों को और उनके विकास के आयामों को और समाज में फैली हुई भ्रांतियाँ को समझ सकें और उनकी दक्षता योग्यता को समझ सकें और एक राइट बेस्ड कॉन्शसनेस समाज में, देश में बढ़े और बढ़ता रहे। तो इससे युवा छात्रों को ही डिसेबिलिटी और डिसेबल्ड लोगों को उनके विषय में जानने का लाभ नहीं मिलेगा केवल, बल्कि समाज में जहाँ जहाँ वो जाएँगे, हमारे जो डिसेबल महत्वपूर्ण सेक्शन है, उनका सम्मान बढ़ेगा, आदर बढ़ेगा, कद बढ़ेगा और समाज के साथ उनका समायोजन होगा और समाज के साथ तालमेल मिला करके वह समाज में आगे बढ़ेंगे। और जैसा कि आपने चर्चा किया कि तीन दिसंबर को वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे का हर साल सेलिब्रेशन किया जाता है और उसका सेलिब्रेशन का उद्देश्य यह होता है कि हम डिसेबिलिटी और डिसेबल्ड सेक्शन को देखें कि आज वह कहाँ हैं, किस परिस्थिति में हैं और किस चुनौतियों से जूझ रहे हैं, उनकी स्थिति में क्या उन्नति हुई है, सरकार के जितने कार्यक्रम हैं, सरकार की जितने कल्याण की, विकास की योजनाएँ हैं और संवैधानिक जो उनको अधिकार दिए गए हैं और कानूनी जो व्यवस्थाएँ की गई है, उन व्यवस्थाओं का अधिकारियों के द्वारा, समाज के द्वारा कहाँ तक अनुपालन हो रहा है और जो उनको सुविधाएँ दी गई है, कल्याण के अवसर प्रदान किए गए हैं, उन सुविधाओं और कार्य योजनाओं और लाभार्थियों, विशेषकर जो डिसेबल्ड लाभार्थी हैं, उनके बीच में कितना गैप है, उस गैप को हम समझें, जिससे कि हम समाज को शिक्षित करके, समाज को सजग करके, समाज को सतर्क करके और समाज की भूमिका को रेखांकित करके हम डिसेबल्ड सेक्शन को, जो हमारा एक महत्वपूर्ण और वनरेबल सेक्शन है, उसके विकास में अनुकरणीय भूमिका निभा सकें। जहाँ तक उनकी समस्याओं की बात है, मैं समझता हूँ कि हर परिवार में, हर समाज में, विशेषकर जहाँ शिक्षा की कमी है, जहाँ विकास की कमी है, जहाँ बोध की कमी है, वह उनको प्राइमरी प्राथमिक सिटीजनशिप से अलग किया जाता है। उनको उनका बर्थ और उनकी डिसेबिलिटी को सहज ढंग से नहीं स्वीकारा जाता है। जैसे और बच्चों का बर्थ हुआ और लड़के लड़कियों का बर्थ हुआ तो उसका सेलिब्रेशन होता है, लेकिन डिसेबल बच्चा यदि पैदा होता है तो एक बहुत बड़ा जो है सामाजिक जो है खेद और सामाजिक जो है बुराई के रूप में माना जाता है कि हमारा लगता है कि पूर्व जन्म का हमने कोई पाप किया था, ऐसा कर्म किया था कि जिसके वजह से हमारा बच्चा जो है डिसेबल बच्चा के रूप में आया है।
जबकि वास्तविकता जहाँ तक है कि बच्चे डिसेबल पूर्व जन्म के माता पिता के कर्म से नहीं होते हैं, बल्कि उसके जो है मेडिकल कारण है, उसके माता पिता की सजगता की कमी से संबंधित कारण है और उनके खान पान से संबंधित है। विशेषकर जब माँ के पेट में बच्चा है तो उस समय माँ को पर्याप्त न्यूट्रिशन, पर्याप्त प्रोटीन वैल्यूज दिया जाता है कि नहीं दिया जाता है। डॉक्टर के देख रेख में ऐसे गर्भवती माँ का देख रेख किया जाता है कि नहीं, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी हो रहा है कि नहीं हो रहा है, जबकि जो हमारे देश की हेल्थ पॉलिसी है उस हेल्थ पॉलिसी में प्रायोरिटाइज किया गया है कि हर बच्चे का डिलीवरी जो है इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी होगा, डॉक्टर के देख रेख में होगा और टाइम टू टाइम ऐसे गर्भवती माताओं को जो है काउंसलिंग किया जाएगा, उनको दिशा निर्देश दिया जाएगा, उनके खान पान को जो है संयमित किया जाएगा, मार्गदर्शित किया जाएगा और किसी भी मेडिकल समस्याओं के उभरने के कारण यदि ऐसा आभास होता है तो उनको उचित दिशा निर्देश और उचित उपचार और साथ साथ इम्यूनाइजेशन की सुविधाएँ जो माँ के लिए और बच्चे के लिए है, उन सब की सतर्कता और जानकारी और उनका उपयोग न होने के कारण बच्चा जो है डिसेबल होता है। तो कभी-कभी एनीमिया के कारण जो है, जैसे क्या होता है, ब्लाइंडनेस की प्रॉब्लम आती है, लेकिन लोग इसको गलत तरीके से समझते हैं कि हमारे पूर्व जन्म की बात है या मैं बहुत ही अनफॉर्चुनेट हूँ और मैंने कोई ऐसा जो है, कोई हमारे ऊपर जो है कोई बहुत बुरी चीज़ आने वाली है, तो इस तरह की सोच जो है बनती है। इसी तरह से मेंटली रिटार्डेड बच्चा तब होता है जबकि सेफ डिलीवरी ना हो। यदि सेफ डिलीवरी डॉक्टर के देख रेख में और जो उसके सही मानक मापदंड हैं उसके मानक के अनुसार यदि डिलीवरी नहीं होता है तो ज़्यादा संभावना होती है कि बच्चे को इंजुरी होती है और बच्चे के शरीर जो है प्रभावित होता है डिलीवरी के समय, जिससे बच्चे को मेंटली रिटार्डेड होने की संभावना रहती है। तो कई तो डिसेबिलिटी बिफोर बर्थ होती है, ड्यूरिंग बर्थ होती है, आफ्टर बर्थ होती है। और डिसेबिलिटी को हम देखते हैं कि समाज में जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी ने इनको दिव्यांग का नाम दिया है। और जहाँ तक हमारा जानकारी है, जैसे आपने बताया कि यूजीसी ने मुझे अवार्ड दिया था बुक्स लिखने के लिए डिसेबिलिटी पर, और डिसेबिलिटी के बुक को यूजीसी ने अवार्ड किया, अप्रिशिएट किया और मैंने इस पर काफ़ी काम किया क्योंकि हमारे समाज में इनके नाम पर भी बहुत कन्फ्यूजन है।
जी सर, जी।
कई लोग हैंडीकैप के रूप में इनको कहते हैं, कई लोग सोशली हैंडीकैप्ड, कई लोग जो है इनको डिसेबल्ड कहते हैं, लेकिन मैंने जो है डिफरेंटली एबल इनको नाम दिया अपने बुक में, इनेबलिंग द डिफरेंटली एबल. मेरे सोच है और मैं समझता हूँ कि ये डिसेबल्ड किसी तरह से नहीं है, ये एबल्ड हैं बट डिफरेंटली हैं।
जी सर।
खाना ये भी खाते हैं लेकिन इनका तरीका अलग है, चलना ये भी जानते हैं, चलते हैं, लेकिन इनके चलने का तरीका अलग है। तो अपने जीवन की जो कार्य है उसको ये जो है करते हैं और कोई और नहीं करता। हो सकता है कि उनको ट्रेनिंग देने में समाज का मदद हो, मार्गदर्शन में मदद हो, लेकिन वह स्वयं करते हैं तो वह अपने हर दिनचर्या के कार्य को करते हैं और दिनचर्या के कार्य से आगे बढ़ करके वह जो है आज जो है समाज के हर वर्ग और हर क्षेत्र में कदम से कदम मिला करके समाज के साथ बराबर की भूमिका ही नहीं, कई क्षेत्रों में तो हमने अनुभव किया अग्रणी भूमिका निभा रहे हैं।
बराबर। जी जी सर, जी बिल्कुल।
जो कि आपने बताया कि जो हम तीन दिसंबर को वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे मनाते हैं तो इसका जो थीम रखा है, विशेषकर जैसे आपने इसको बताया कि इसका जो थीम है कि amplifying the leadership of person with disability for an inclusive and sustainable development.
जी।
Amplifying का मतलब होता है कि इनको लाइटनिंग और इनको लाइमलाइट में, इनको शार्प, इनको कुशाग्र, इनको तेज, इनके समाज के अग्रिम पंक्ति में इनको लीडरशिप की, जैसे हम कहते हैं पैट्रियार्कल फैमिली की बात करते हैं, मैट्रियार्कल फैमिली की बात करते हैं, तो हम जो है डिसेबल्ड बेस्ड जो है, डिसेबल्ड लीडर्स बेस्ड जो है फैमिली की बात करें, ऐसे जो है फैमिली की बात करें जहां व्यक्ति भले डिसेबल्ड हो लेकिन लीडरशिप उसकी हो।
जी। बिल्कुल सर, बिल्कुल।
और कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी ऑफिस में हो या कम्युनिटी में हो या बिजनेस में हो, इंडस्ट्री में हो, तो लीडरशिप का जहां तक रोल है वो डिसेबल्ड पर्सन को दिया जाए और उसके लिए उनके जो स्किल्स हैं, उनके जो रिसोर्सेज हैं, उनकी जो कैपेसिटी है और उनके जो पॉजिटिव जो है स्ट्रेंथ है, उस चीज़ को आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है और उसे आइडेंटिफाई करें और उसे हम कोडिफाई करें, उसे प्रमोट करें। प्रमोट करने के लिए हमें ज़रूरी है कि उनको ट्रेनिंग, एजुकेशन और इस वोकेशनल ट्रेनिंग और इसके बाद उनको एक्सपोजर और डेवलपमेंट का जो है मौका दें कि जिससे उनके जो उभरते हुए स्किल हैं, उनके जो वेरियस जो है विकास के आयाम हैं, उस चीज़ को पहचाना जाए और पहचानते हुए उसको रिकॉर्ड किया जाए और रिकॉर्ड करके हर आस्पेक्ट जैसे उनके कल्चरल, स्पिरिचुअल, सोशल, पॉलिटिकल, इंटेलेक्चुअल और फ़िज़िकल जो भी उनके स्किल्स हैं, जो उनके यूनिक जो है, उनके विशेषताएँ हैं, उन विशेषताओं को पहचाना जाए और पहचान करके उसे आगे बढ़ाया जाए। न कि जो है उन्हें इग्नोर किया जाए, उनके राइट्स को जो है इग्नोर किया जाए, उनके फ्यूचर जो है डेवलपमेंट को जो है नज़रअंदाज किया जाए और समाज अपनी सामाजिक भूमिका से जो है वंचित रहे, बल्कि समाज का ऐसे बच्चों, ऐसे लोगों के जिनको कि हम वनरेबल सेक्शन कहते हैं, वीकर सेक्शन की बात करते हैं, तो इनके लिए बढ़ चढ़ करके भूमिका निभाने की ज़रूरत है। और इसी तरह से जो हमारे वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे का जो थीम है कि इनका इंक्लूसिव डेवलपमेंट हर तरह का जो है, हर क्षेत्र का, हर आस्पेक्ट का डेवलपमेंट हो और ऐसा डेवलपमेंट हो कि जो सस्टेनेबल हो, जो टिकाऊ हो, जो कि लंबे समय तक हो, जो कि उनके जीवन में जिसका उपयोग हो, आर्थिक जीवन में, सामाजिक जीवन में, राजनैतिक जीवन में, सामाजिक जीवन में, पारिवारिक जीवन में, व्यक्तिगत जीवन में जिसकी की एक अहम भूमिका हो। तो ऐसी क्षेत्रों को और उनके आवश्यक जो है चाह और चाहत को, विकास के अवसरों को पहचाना जाए और पहचान करके उनके इन्वायरमेंट के अनुसार, उनके अपेक्षा के अनुसार जो कि दूरगामी जिसका कि प्रभाव हो, ऐसे क्षेत्रों को पहचान करके उनका विकास किया जाए, जिससे उनके संपूर्ण आयामों का पहचान हो सके, प्रमोशन हो सके और उनका संरक्षण हो सके और उनको आगे बढ़ाया जा सके, जिससे वह समाज में समायोजन करते हुए और अन्य जो एबल बॉडी के लोग हैं उनसे किसी न किसी रूप में उत्तम श्रेणी की भूमिका निभाने में जो है अग्रणी रहे।
आपने बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया कि इस बार की जो थीम रखी गई है उस पर क्या क्या कार्य हो रहे हैं और किस तरीके से अभी फ्यूचर में कार्य करना है। मैं आपसे इस बात को भी जानना चाहूँगी सर कि एक शिक्षक के तौर पे हम लोगों की क्या भूमिका रहनी चाहिए इस क्षेत्र में?
हाँ, बहुत अच्छा आपने प्रश्न किया। शिक्षक जो है रोल मॉडल होता है समाज का और शिक्षक एक माता पिता के भी रूप में देखा जाता है, मार्गदर्शक के रूप में देखा जाता है और शिक्षक एक ऐसा सेक्शन होता है जो अपने छात्र वर्ग की जो है समस्याओं को, उनकी परिस्थितियों को, उनकी स्थितियों को वह एनालिसिस करता है, उनके स्टेटस को समझता है, उनके नीड को, उनके इंटरेस्ट को जो है समझता है। तो सबसे बड़ी चीज़ है कि शिक्षक के रूप में एक राइट बेस जो है कॉन्शसनेस जो है क्लास में और विद्यालय में, विश्वविद्यालय या महाविद्यालय में जो है मेंटेन रहे। उनके जो राइट्स हैं, उनके जो प्रिविलेजेज हैं, उनको कोई मर्सी नहीं चाहिए, उनको कृपा नहीं चाहिए। जैसे परिवार में सबको खाना दिया जाता है, वैसे उनको खाना चाहिए। लेकिन दुर्भाग्यवश जो है, परिवार में जो सम्मानजनक खाना और व्यवहार अन्य सदस्यों को मिलता है, वह ऐसे लोगों को नहीं मिलता है, जबकि वो भी परिवार के सदस्य हैं। उनका परिवार में, उनका प्रॉपर्टी में राइट है, लड़की डिसेबल्ड हो या लड़की हो, प्रॉपर्टी में हिस्सा है। और इसके बाद उनको भी जो है अपना शिक्षा का अधिकार है, उनको भी लाइवलीहुड का जो है अधिकार है, प्रॉपर्टी का अधिकार है जैसे बताए, और उन्हें प्रोटेक्शन का भी अधिकार है, केयर का अधिकार है। तो इस बात से हम बराबर सजग रहें और साथ साथ जो विद्यालय में विशेषकर क्लास में और क्लास के बाहर जो बच्चे हैं, उनका जो है ऐसे डिसेबल्ड बच्चों के साथ न्याय हो, अच्छे बच्चों, ऐसे बच्चों के साथ जो है समानता हो, समरूपता हो, किसी प्रकार की डिस्क्रिमिनेशन न हो, किसी प्रकार की अनटचेबिलिटी की फीलिंग न हो और किसी प्रकार की डिफरेंसेस की न हो, जिससे कि सब एक साथ बैठें, सबका जो है एक साथ जो है आचरण रहे, व्यवहार रहे।
जी। जी बिल्कुल।
इस चीज को जो है देखना है कि कोई डिसेबल्ड बच्चा जो हमारा एक इम्पॉर्टेंट और वनरेबल है, जिसे और मदद की जरूरत है और केयर की जरूरत है और प्रोटेक्शन की जरूरत है और एक्स्ट्रा जो है समय और एक्स्ट्रा ट्रेनिंग और एक्स्ट्रा नॉलेज और एक्स्ट्रा मनी की जरूरत है, टाइम की जरूरत है, ऐसे बच्चों की इंटरेस्ट को दृष्टिगत रखते हुए बच्चों से प्रोटेक्ट किया जाए, अध्यापक खुद जो है उनको प्रोटेक्ट करें, प्रमोट करें, फैसिलिटेट करें और एक ऐसा प्रशासक भी जो है विद्यालय विश्वविद्यालय के जो हैं ऐसा इन्वायरमेंट जो है वह क्रिएट करें, मेंटेन करें और डेवलप करें जो कंड्यूसिव है, जो प्रोटेक्टिव है, डेवलपमेंटल है, फ्री एक्सप्लॉयटेशन है, नेग्लेक्ट से है और वेलफेयरिक जो है इन्वायरमेंट भी रहे कि जो उनके वेलफेयर को जो है स्पेशल इंटरेस्ट को, स्पेशल केयर को हेल्थ की है। और इसके बाद जो आर्टिफिशियल जो इक्विपमेंट्स आजकल जो है सरकार और साइंटिस्ट लोगों ने जो है अलग अलग क्षेत्र के विजुअल डिसेबिलिटी का हो या जैसे फिजिकल डिसेबिलिटी का हो या जैसे देखें कि स्पीच एंड हियरिंग डिसेबिलिटी का हो या विजुअल डिसेबिलिटी का हो, तो इससे रिलेटेड जितने भी उनके काम को कंफर्टेबल और समस्या मुक्त जो है उनकी लाइफ और लिविंग को और उनके प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को जो है लीड करने के लिए जो इक्विपमेंट आज जो है सरकार के द्वारा, इंडस्ट्री के द्वारा जो है प्रोड्यूस किए गए हैं, उसका जो है भरपूर यूज हो। और आज वह जो है कंसेशनल रेट पर है, तो लोगों में, बच्चों में अवेयरनेस हो, और बच्चों को वह सुविधाएँ मिले उसका उपयोग करें, जिससे उनका शैक्षणिक जीवन, सामाजिक जीवन, व्यक्तिगत जीवन संतोषजनक विकास परक जो है बन सके।
जी।
इसके साथ साथ उनके लिए बहुत ही कल्याण की सुविधाएँ जैसे स्कॉलरशिप की बात है तो वो स्कॉलरशिप भी जो है उनका ड्यू है उनको मिले।
हम्म।
उनको जैसे यूनिफॉर्म, मिड डे मील्स और इसके बाद उनको जो रिजर्वेशन है एडमिशन में उसको भी टीचर एडमिनिस्ट्रेटर को ध्यान रखना चाहिए।
जी।
इसी तरह से एम्प्लॉयमेंट में, स्किल डेवलपमेंट में और इसके बाद यदि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का यदि वो काम करना चाहते हैं तो बहुत सारे जो है इंडस्ट्री जो जॉब देती हैं उसके अलावा जो है जो फाइनेंशियल एड देते हैं, जिससे कि अपने स्किल के अनुसार जो है वो अपने बिजनेस को और अपने स्किल को बढ़ा सकें, तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के रूप में। तो ऐसे फाइनेंशियल सपोर्ट देने वाली संस्थाओं के साथ और रोजगार प्रदान करने वाली संस्थाओं के साथ ऐसे बच्चों को जोड़ें जिससे कि उनका सामाजिक आर्थिक जीवन जो है सुगम हो सके, सरल हो सके और वह समाज के मुख्य धारा में जो है आ सकें और समाज में बढ़ चढ़ करके और बराबरी का नहीं, मैं तो कहूँगा अग्रणी भूमिका जो है निभा सके।
बिल्कुल सर, आपने काफ़ी अच्छे से बताया कि एक टीचर की भूमिका क्या होनी चाहिए इस क्षेत्र में। सर, मैं चाहूँगी कि आप इस चैनल के माध्यम से समाज में इनके प्रति कोई एक जागरूकता के लिए जानकारी देना चाहें तो बिल्कुल दीजिए सर।
बिल्कुल सही आपने कहा। इसमें तो जागरूकता के लिए हमारे पास आजकल बहुत सारे जो है मीन्स हैं, बहुत सारे माध्यम हैं और इसमें सबसे पहले तो हम इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल, जिस घर में डिसेबल्ड बच्चे हैं ऐसे जो है फैमिली में फैमिली टू फैमिली जा सकते हैं, door to door awareness, information और विशेषकर उनके राइट्स की बात जो है और उनके जो कंसेशन और उनको जो प्रिविलेजेज जो दी गई हैं, तो जैसे एडमिशन में राइट्स है, रोजगार में उनको रिजर्वेशन है और इनके पढ़ाई में जो है रिजर्वेशन है, उनके स्कॉलरशिप का है और उनको जैसे बहुत कंसेशन और फ्री जो है बाई ईयर ट्रेवल करते हैं और साथ में जो यदि डिसेबिलिटी का परसेंटेज ज़्यादा है तो उनके जो है साथ में कोई जो है केयर टेकर भी जो है जा सकता है। तो इस तरह की और जो मैंने बताया कि जो बहुत सारे जो उनके इक्विपमेंट्स हैं जो उनके लाइफ और लिविंग को, काम को सरल बनाती है, उसके विषय में पेरेंट्स को, फैमिली मेंबर्स को अवेयर किया जाए कि जिससे उनका उपयोग करके और उनका जीवन सरल बना सकते। इसके आगे कम्युनिटी लेवल पर भी जो है, जैसे पंचायत है, एनजीओ है, कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, सीबीओ है, बीओ है, महिला मंडल है, युवा मंडल है, फार्मर सोसाइटी है, यूथ क्लब है, उनको भी जो है हम अवेयर कर सकते हैं, सजग कर सकते हैं लेक्चर के माध्यम से, डिस्कशन के माध्यम से और पोस्टर के माध्यम से, बैनर के माध्यम से और जागरूकता रैली निकाल करके पपेट शो से हम कर सकते हैं और कठपुतली से कर सकते हैं, नुक्कड़ नाटक के माध्यम से अवेयरनेस बढ़ा सकते हैं और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे व्हाट्सएप है, यूट्यूब है, इसको यूज़ कर सकते हैं, रेडियो स्टेशन के माध्यम से और टेलीविज़न के माध्यम से। तो ये सब पोस्टर, बैनर और स्लोगन के माध्यम से तो बहुत सारे जो मीन्स हैं, हम इन सभी जो है ना जहाँ जहाँ जिसका उपयोग है और उसके साथ साथ जैसे हम देखें कि मास कम्युनिकेशन के जो हमारे जो रिसोर्सेज हैं उसको भी हम ब्रॉडकास्टिंग के लिए जो है उसको यूज़ करें, जिससे हमारी बात अलग अलग सेक्शन अलग अलग लोकेशन के जैसे समाज के लोग की जो है शिक्षा है, सजगता है, उसके अनुसार जो है हमारी बात जो है सही और सटीक पहुँच सके और जिससे कि लोग समझ सकें और हमारे जो वनरेबल और हमारे जो भावी डिसेबल लीडर्स हैं, भावी हमारे डिसेबल्ड गार्डियंस हैं, उनको एक कहा जाए कि मान सम्मान और उचित उनका जो अधिकार है और उनका जो उचित स्थान है वह जो है मिल सके और जिससे कि वह समाज में बराबरी का नहीं बल्कि अग्रणी भूमिका निभा सके।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। आपने अपने विचारों को इतने एक्सप्लेन फॉर्म में हम लोगों को बताया, हम लोगों को ये बताया कि शिक्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए, इस वर्ष के थीम को इतना विस्तृत रूप में एक्सप्लेन किया और एक सामाजिक प्राणी होने के नाते हमारी समाज में क्या भूमिका होनी चाहिए पर्सन जो डिसेबिलिटी के साथ है उनके प्रति। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
धन्यवाद आपको पूजा thank you.